एलो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए क्लास में पिछले क्लास में हम लोग ने डीटेल में 3D एलिमेंट को समय लिया था यानि D-block elements की अपनी ये पूरी unit है जिसमें हम आपको ये दूसरी वीडियो दे रहा है फर्स्ट वीडियो में हम लोग पूरा 3D जो सीरीज है उसे सीख लिया है इसमें हम लोग 4D और 5D सीरीज को सीखेंगे मेरे बाई कुछ भी फर्क नहीं है 3D बाले भी ये D-block बाले है 4D, 5D बाले भी D-block बाले है यानि वो भी catalytic property शो करते थे ये भी शो करेंगे वो भी interstitial compound बनाते थे ये भी बनाएंगे वो भी color शो करते थे ये भी करेंगे वो भी variable oxidation state शो करते थे ये भी करेंगे यानि लगबग सब कुछ सेम होने वाला है अगर आपने पहली वाली unit सही से पढ़ ली लिख ली तो मेरे भाई फिर इसमें कुछ भी cutting रह जाएगा नहीं लेकिन इस level पर मेरे भाई इसके नाम आपको याद करने पढ़ेंगे तो हमने क्या किया है हमने उनके नाम bracket में भी लिख दी है 49 से लेके 48 तक 4D series होती है और 57 से लेके 80 तक मेरे भाई होती है 5D series जैसे 80 नमबर mercury है 79 नमबर क्या है गोल्ड है 47 नमबर क्या है बताओ silver है यानि चांदी है iterbium है zirconium है niobium है molybidnam है ठीक है technetium है ruthenium है rhodium है palladium है silver है और cadmium है सारे नाम हमने यहाँ पे लिख दी है इन्हें आप याद करने की कोशिश करें बहुत सारी tricks भी होती है अगर आप हमें बताओगे तो हम इसकी कोई trick भी बताओगे क्या बना ही देंगे लेकिन overall tricks से इन्हें याद कर लेना ज्यादा अच्छी बात है तो यह 4D वाले पूरे लिख्या हुआ है यह पूरे पूरे कौन से लिख्या हुआ है 5D वाले जैसे आपके कुछ जान पहचान बाले भी है डबलू माने टंगस्टन टंगस्टन जानते हो बल्ब में लगा होता मेरा बैटीक है हाफ्मियम है आस्मियम है इरीडियम है पलेटिनम आप जानते हो गोल्ड आप जानते हो मरकरी आप जानते हो और नहीं भी जानते हो तो कोई दिक्कत नहीं है इन सबको हिंडि में लिक लो इटरबियम, जिर् कोरनियम नाएबियम, मॉलीorpिटनम टेकनीतियम, रुथेनियम, रोडियम ठीक है पैलेडियम, सिल्वर, कैडमियम सब इसे हिंदी में लिख लो उसके बाद गाना बना बना कियात कर लो कोई फरक नी पड़ता है एक अलग से हम ट्रिक भी आपको बता देंगे सर ठीक है अब क्या देखो सबसे पहले अब ये बिल्कुल सेम चलने वाला है सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसका इलेक्टरानिक कन्फिगरेशन हमने थ्रीडी में भी बनाया था इलेक्टरानिक बिन्यास इसमें भी बनाएंगे भाईया इलेक्टरानिक कन्फिगरेशन तो देखो इनका जन्दियम, टाइटेनियम, बैनेडियम उसके पडोज में 18 नंबर आरगन आता था आरगन एक अक्रिय गैस होती है हीलियम, नियान, आरगन, क्रिप्टन क्रिप्टन का नंबर 36 होता है तो जितने भी भाईया 40 वाले हैं वो 49 से सुरू है तो इसे पडोज में क्रिप्टन मिल दाएगा तो हम बिन्यास को बना लेंगे क्रिप्टन की फार्म में ताकि मेरे भाई इतना लंबा बिन्यास हमें ना ढोना पड़ा जैसे हैं कोई कहां 49 का बनाओ तो 36 नंबर तो क्रिप्टन ही हो गया उसके अद़ 4D1, 5S2 बात खितम हो गई 40 नंबर में बनाओ तो भाई यह 36 तो क्रिप्टन हो गए 36 और 2, 38 और 2, 40 हो गए तो इस तरीके हैं लोग क्रिप्टन की फार्म में बना देंगे कि भाई यहां तक तो क्रिप्टन अक्रिय गैस हो जाती है इतने इनके पास फाल्तू है कि 4D में 1 है 5S में 2 है मेरे भाई इस तरीके का यह सेनेरियो रहेगा तो यह पूरा बिन्यास बना दिया जिसमें से देखो PD, AG, CD इनका क्या है तो को 4D, 10, 4D, 10, 4D, 10 इनके पास completely filled पूरा configuration है उसके अलावा इनके 45, 45 इनके पास half filled configuration है यानि इनके D orbital भई यह D में कित्रे डब्बे बनते हैं 5 जान से समझो यह सारी चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए आप फाइनल यह में लोगे इन फिर भी बतादे रहे भई D में कित्रे डब्बे बनते हैं 1, 2, 3, 4, 5 डब्बे बनते हैं अगर सम में एक-एक elektron है यानि टोटल पाँच elektron है तो यह half filled कहलाएगा और सम में अगर दो-दो elektron है तो यह completely filled कहलाएगा जानि टोटल से में कित्ते हो जाएंगे 10 electron हो जाएंगे मेरे वह वाई ठीक है तो इस तरीके ते इसमें यह दो half filled है बागी क्या है completely filled है तो यहां पर हमने लिखा हुआ कि MO यानी molybdenum का electronic configuration ज्यादा stable होता है क्यों stable होता कि भाई अब यहां देखो यार MO को दिखाते हैं तुम्हें यहां लो यहां बताओ का MO यह MO है ठीक MO में बाहर 5S2 नहीं है बन है क्यों है क्योंकि 4D5 बन आता है यहां पर के स्द्रेंट लृवगा वहां तो ज्यादा स्थाई होगा तो यहां से एक etron यहां पर जब जबनता कि वहें सेनियरियों यहां पर है क्यों क्योंगि कछिकर यहां तुमनें 5स2 भर भी लिया तो यहां 49 और 9 Also proceed बहुत निए 20 पूरे बरे होंगाblack Marshall ।ूँम और सिर्फ-ध बाखी सम्में two चल्ला यार इसीडिए बनतीस कियों विन्याद क्योंकि D में मैरे इसम cumpller मैं ही सम्में की सम्में serve के ऐसे बिंसके सब कान चलेंगे इन क्योंकि जिनन का नंबर होता है 54 54 54 ते कि लो देखो 54 और एक 55 और दो 55 और दो कितने हो गए बताओ 55 और दो 57 यह दो 57 आ गया फिर 72 नंबर से शुरू हो जाएगा या क्योंकि 58 से लेगा इक 70 तक तो 4 है ब्लॉक बाले होते हैं वहम आपको बताएंगे लेंधेनाइड क्या होत थी CU प्लस 2 भी दिखा रहा था प्लस बंद की ऑक्सिकन संख्या भी दिखा रहा था FE CL3 यानि 3 की ऑक्सिकन संख्या भी दिखा रहा था FE 2 की ऑक्सिकन संख्या भी दिखा रहा था यानि overall बात करें तो यह सारे के सारे जितने भी D block वाले हैं यह सारी की सारी variable oxidation state show करते हैं, लिख भी दिया है, 3D elements के समान, ये elements भी variable oxidation state show करते हैं, जैसे 4D series लिखी हुई है, तो 4D में मालिया नायो भी हम है, तो ये plus 2, plus 3, plus 4 सब देता है, जिर्कोनी हम है, plus 3, plus 4 देता है, इटर्बियम plus 3 देता है, ठीक है सर, मालिया रोडियम है, प्लस 2, plus 3, plus 4, plus 6 देता है, क्यों देता है, क्योंकि सारा खेल भाई है, हर आदमी चारा उसे अक्रिय गैस वाला बिन्यास मिल जा है, कि मालिया क्रिप्टन का 36 होता है, हम 36 तक पहुंच जाए, तो किसी का नमबर 38 है, तो क्या करेगा, 2 दे देगा, आराम से बटेगा, सुकून से इस तरीके की चीज़े हैं सर, ठीक है, ऐसे 5D सीरीज है, 5D सीरीज के अंदर मेरे भाई, ये सारे के सारे, जिसे से टंगस्टन प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 5, प्लस 6 देता है, आस्मियम है, प्लस 8 तक की दे रहता है, मेरे बाई, इरिडियम है, प्लस 6 तक देता है, तो इसे केवल आपको एक बाद देख लेना, बैट के चीज़ और याद रहा है, कि मालिया आम इतना नहीं लिख सकते हैं, तो प्लस 1 प्लस 2 प्लस 2 भी दिखाता है, तो जरूरी नहीं है, यह सब लिखो, यह हम आपको क्यों दे रहा है, क्योंकि मेरे बाई, यहाँ पर हम आपको डिटेल में समझा रहा है, ताकि अगर आप कहीं पर पढ़ाई करो, कुछ करो, तो कम से कम मेरे बाई, यह नौबत ना पढ़ा है, कि हम ने तो पढ़ा ही नहीं है, हम तो इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट पढ़के चले करें, नहीं, प्रॉपर नोट्स बनाओ, सारी चीज़े डिटेलिंग करो, ताकि मेरे भाई, आप अच्छे नमब ला पाओ, प्लस, किसी को पढ़ाने की नहीं बताप है, इसमें अभी, तो theory of वहीं से लिखेलोगे, theory of color लिखी वही है, 3D element के समान 4D और 5D elements भी color शो करते हैं, और सब को बताई है कैसे color शो करते हैं, हमने आपको बताया थे कि यह प्रकाश आता है, बिल्कुल example दिया था, इस pen का, प्रकाश आएगा, कुछ इसके दोरा observe हो रेटीना पर हमें फिर बस्तु दिखाई देगी, यही सारी चीज़ी ना, theory of color बिल्कुल बैसे ही लिखी हुई है, same PDF लगी हुई है, मैरे भाइटी के colored object है, white light पढ़ेगी, प्रकाश हमारी light पढ़ेगी, बस्तु पर यहां से हमारी आख की रेटीना पहुंचेगा, हमें कै इसकी तंत्रिकाओं के द्वारा वहां में सीधा दिखाई दे जाता है, तो यानि इस तरीके जा मैं पूरा system दिखा जाता है, आपने सुना होगा हाईगेंस नाम का एक आदमी था है 12th में, तो उसने कहा था हाईगेंस की तरंगिकाओं का सिद्दान दिया, की प्रकाश तर के लिए तरंगिकाओं भी, यानि जो अलग-अलग बेवलेंद की तरंगें चलती है, इस तरीके की चीज़े होती है, फिर interstitial compound उसमें भी था, इसमें भी है, interstitial compound क्या होता भी या कुछ छोटे-छोटे जैसे carbon fit हो जाता था, carvide बन जाता था, hydrogen तो hydride बन जाता था, nitrogen त hydride बन जाता था, oxygen तो oxide बन जाता था, तो इस तरीके से छोटे-छोटे compound जो खाली जगह होती है, atom size में परियात रूप से large होता, तब इनके crystal में बीच में खाली जगह होता है, जिसमें छोटे-छोटे molecule बिलकुल भाई ही लिखा हुआ है, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen आकर fit हो जाते हैं, तो य से लिखा है, carbon है, hydrogen है, oxygen है, nitrogen, same PDF लगी हुई है, इसी तरीके के चित्र है, interstitial compound formation है, जो बीच में खाली जगह होती है, उसे क्या कहते हैं, interstitial gap कहा करते हैं, compound को क्या कहेंगे, interstitial compound कहेंगे, तो पहले 3D वाली वीडियो देख लो मेरे भाई, पूरा भाई है, same है, उसक प्राइब क्या था, बताओ, catalytic property होती है, catalytic property में जैसे platinum बाला दिखा दिया, palladium chloride बाला दिखा दिया, तो यह जितने भी है, जैसे 3D element है, तो 3D element के समान, 4D और 5D elements भी catalytic property शो करते हैं, जैसे 3D वाले शो करते हैं, वैसे 4D और 5D भी शो करते हैं, वैसे सीदी सी बात है यार तो अलग से नहीं दिखाना कुछ भी भाई, लगबग सेम चला है, यहाँ पर क्या थोड़ एक्जाम्पिल बदल देंगे, जैसे PTO को Atoms Get A List कहते हैं, इसका Reduction Reaction में करते हैं, जब कभी भी Reduction मतलब Up Chain वगरा करा जाता है, तो इस तरीके के हम लोग उत परिरकों का प्रियों क लेते हैं, PTO है, PTO है, PTO है, प्रोस्ट बाल्ड प्रोसेस में HNO3 को बनाने के लिए आपने 12 गलास में पढ़ रखा है, ओस्ट बाल्ड विदी से नाइटरिक हम लेका अब तो जो बच्चे पढ़ रहा है, उनके कोर्स है अटा दिया गया 12 से इस साल, लेकिन पहले आपने सबसे अधिक प्रोपरटी डी ब्लॉक एलिमेंट शो करते हैं, इनके पास फ्री बैलंसी प्रजेंट होती है, जिससे यह किसी से भी कनेक्ट आ जाते हैं, का कंसेंट्रेशन बढ़ जाता है, वही सारी चीजे लिखी हुई है, जेडें है, सीडी है, एचजी है, इनके जितने भी डी और्बिटल्स होते हैं, यह कोई कैटलेटिक प्रॉपरटी शोनी करते हैं, पिछली वीडियो हमने बताया था, क्योंकि जिंक के पास मेरे बही क् कंप्लीटली फिल्ड डी और्बिटल होता है, डी में पूरे दस होते हैं, यह बाबा आदमी है, ना किसी को लेते है, ना किसी से देते है, कोई मतलब नहीं रखते है मेरे भाई, तो इस तरीके की सारी चीजे है, मैगनेटिक प्रॉपरटी बिल्कुल सेम बैसे ही आप यहां पर ध्यान लगना हो, पहले लिख भाई था, इस पिन मैगनेटिक मुमेंट फिर और्बिटल मैगनेटिक मुमेंट वो पूरा सब लिखते चले आएंगे, पिर यह मत कहना सर्दी आपने बताया नहीं, वो सब लिखते चले आएंगे बिल्कुल बैस सही, उसके बाद फिर यहां लिखिएंगे आता करके, उसमें मेरे वाई वैलूज जीरो कर दी थी हमने, तक मुअफर मुवखे मूल की मॉंज मूग हो, वहान बनों स्कूल एक पर इस पिर और सुन मुखर्ण से बिल्कुल था, हमने बताया था, एक इस मोशन होता है, ऑपनी जगए पूरा और एक न्यूक्लियस के चारो तरफ चक्कल लगा था पिछली वीडियो अगर आपने देखी है तो यह समझ में आ रहा होगा तो मेरे वाई उसमें क्या होता था और्बिटल मोशन जीरो हो जाता था थी दी के लिए इसमें जीरो नहीं होता है तो पूरा मानम लोग लग क्या होता यह भी पूरे डिटेल में हमने आपको समझा रखा है तो यह सारी चीजे विल्कुल बैसे ही बता रखी है क्या था एक शॉर्ट में बता रहा है जिनमें मेरे भाई जो है जोड़े में इलेक्ट्रॉन होते थे डाया मैंगनेटिक बिना जोड़े के होते थे पैरा बस इसमें कोई जी रो नहीं होती है तो इससे हम लोग आसानी से कल्कुलेट कर सकते हैं यहां बाई बाई ओंप्लेशन Sono और भी कॉंप्लेशन बनाते लगों ग्क्राट से एकजाम्पर लिग citi K4, Fe, Cn का Hola of 6 उसमें भी बताया था, इसमें भी बता रहे हैं, सारे वही हैं बस एक PT वारा भी लिख दिया, PTNS3 का Hola of 4, CL2 तो यह सारे के सारे complex यानि coordination compound भी बनाते हैं मेरे बाइ, यानि यह पूरी लगबग same PDF है बस आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जो नाम है, इटर्बियम, जिर्कोनियम, नायोबियम यह सारे के सारे नाम आपको याद करने हैं, सिर्फ नाम ही याद करने हैं बाकी बिन्यास बनने के बाद सब कुछ same है, वो भी oxidation state दिखाते हैं वे दिखाते हैं, वो भी color show करतें ये भी show करते हैं, वो भी interstitial compound का formation करते हैं, ये भी catalytic property show करते हैं, ये भी catalytic property show करते हैं, सब कुछ बिलकुल वैसे चला है, cause of magnate उसमें भी 12 थे मिरे bhai, orbital moment और magnitude, यानी spin moment लेकिन उसमें Muell की value आखरी में 0 हो जाती तो यह आपकी second paper की पूरी एक unit खतम हो गई है 3D, 4D और 5D series, इस level पर आप एक चीज़ यह याद रखना, कभी कभी तुलना पूछ लेता 3D और 4D, 5D series के अंदर, तो आपको एक तरफ 3D लिखना, एक तरफ 4D, 5D लिखना, और सेम तरीके से तुलना करते नहीं है, कैसे तुलन combination compound बनाते हैं, यह भी बनाते हैं, यह interstitial बनाते हैं, इनके लिए mule 0 होता है, इनके लिए नहीं होता है, कैनी इस तरीके से आप जो 67 points आपको लिखना, और तुलना अराम से हो जाएगी, बहुत सारे बच्चे यह करते हैं, अंदा अधुन छापने पाइजाते हैं, नहीं